आए सुर के पंछी आए, आए सुर के पंछी आए, अंबर के ओंकार नाद की गूंज सुनाते आए, आए के पंछी आए।
पंछी आए, आए सुर के पंछी आए, अंबर के ओमकार नाद की गूंज सुनाते आए, अम्मे सुर के पंछी आए।
नमस्कार, Amrit Rasvadan में आपका स्वागत है। मैं हूँ sweta ranjan और आज के इस शो में आपकी मुलाकात उन दो भाई से जो ख्याल गायकी के माहिर हैं। जी हाँ, जिनका ताल्लुक नामचीन Banaras gharana से है और वो Padma Bhushan से सुशोभित हैं। पंडित Rajan Mishra और Pt Sajan Mishra आज हमारे साथ इस कार्यक्रम में हैं। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। तो शुरुआत करते हैं हम लोग ख्याल गायकी से। मैं चाहूँगी दर्शकों को आप बताएं ख्याल गायकी है क्या?
ख्याल जैसा इसका नाम है, ये एक पर्शियन शब्द है। ख्याल का मतलब इमेजिनेशन। तो आपको चार लाइन आठ लाइन की कविताएं दी जाती हैं, उसको अपने इमेजिनेशन से इम्प्रोवाइज़ करके एक घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटा गाना, यही ख्याल है।
तो पहली बार जब आप बैठे होंगे ख्याल गायकी की रचना करने के लिए, डर लग रहा था?
हम लोगों का बचपन से ही एक एक्सपोजर था। बहुत छोटेपन से हम लोग महफिलों में गा रहे थे, बनारस में, मंदिरों में, तो बहुत ज़्यादा डर नहीं लगा। और 1967 में पहला कार्यक्रम हम लोगों का हुआ संकट मोचन मंदिर में, बड़े ऑडियंस के सामने, तो बहुत ही अच्छा रहा और डर हम लोगों का पहले से ही निकाल दिया गया था।
घर का माहौल कैसा रहता होगा रियाज का, संगीत का?
घर में तो साढ़े तीन सौ साल से अधिक की परंपरा रही है संगीत की। हमारे घराने में संगीत ही करते आए हैं पिताजी, दादाजी, उनके पिताजी। तो वो माहौल तो साढ़े तीन सौ वर्षों से चली आ रही है हमारी फैमिली में। और हम लोग बहुत लकी हैं कि ऐसे सांगीतिक परिवार में हम लोगों का जन्म हुआ, काशी जैसे स्थान पे जन्म हुआ। तो 1967 से मतलब 51 ईयर हो गया हम लोगों को स्टेज परफॉर्मेंस करते हुए।
चूँकि आपने काशी का जिक्र किया, तो काशी की भूमिका आपके संपूर्ण व्यक्तित्व को निखारने में कितनी रही?
काशी एक सबसे पौराणिक स्थान है अभी, the oldest living city in the world ऐसा बोला जाता है। और ये सत्य बात है कि काशी की पौराणिकता जो है वो वैदिक काल में ही उसको आ, लिखा गया, उसका नाम का वर्णन हुआ। तो काशी में जो सांस्कृतिक परंपरा जन्मी वो सबसे पौराणिक है। और काशी में जन्म लेने के बाद हम लोगों को एक एक टर्म यूज़ करते हैं हम लोग ख्याल गायकी में, चारों पट की गायकी। तो चारों पट में मतलब होता है कि ध्रुपद धमार से लेके कजरी ठुमरी तक। तो ये चारों पट की गायकी काशी में ही विराजमान थी।
कभी मन में आया कि कोई और विकल्प चुना जाए, संगीत के अलावा कोई और रास्ता तराशा जाए, तलाशा जाए?
जैसा कि पारिवारिक परंपरा में रहा है संगीत, तो वो दिशा हमारे गुरु, हमारे हम लोगों के पिताजी, उनकी यही इच्छा थी कि हम लोग संगीत में ही अपना सफ़र आगे बढ़ाएं। और उनका जो ख्वाब था कि हम दोनों भाई एक साथ रहें, एक साथ गाएं, और आज ईश्वर की कृपा से हम लोग एक साथ हैं, हमारे बच्चे हमारे साथ में हैं, एक किचन है हम लोगों का। तो ये उनकी दूरदृष्टि का नतीजा है। आज अगर हम किसी और फील्ड में चले गए होते तो हम शायद बिखर जाते। तो ये हमारे पिताजी, चाचा जी और पूर्वजों की कृपा से आज संगीत परिवार में वो आज सेवेंथ जनरेशन में भी चला आ रहा है। तो ये बहुत बड़ी उनका दूरदृष्टिपन था और हम लोग बहुत खुश हैं कि संगीत में हैं, जो कि एक तरह से हम लोगों का चिकित्सीय कार्य कार्य करता है। कभी भी हम स्ट्रेस होते हैं तो संगीत सुनते हैं या करते हैं तो वो हमारा स्ट्रेस दूर होता है। तो हम लोग तो इसी विधा में अपने आप को समझ लिए थी कि इसी विधा में हम लोगों को सफ़र करना है। और आज खुशी है कि हमारे बच्चे लोग भी, Ritesh, Rajnish और स्वरांश भी संगीत की सेवा कर रहे हैं और उस परंपरा को आगे लेके जा रहे हैं।
क्या उम्र रही होगी आप दोनों की जब ये निर्णय हुआ कि अब आप दोनों भाई साथ गाएंगे?
अब मैं पाँच साल बड़ा हूँ साजन जी से, तो मेरी शिक्षा पाँच साल पहले शुरू हुई, पाँच साल बाद इनकी शिक्षा शुरू हुई। लेकिन ये हमारे पिताजी चाचा जी का मन था कि हम लोग दोनों भाई डुएट गाएं। और आप समझिए कि मेरी उम्र रही होगी ग्यारह बारह साल, इनकी आठ साल या तेरह साल मेरी रही होगी, इनकी नौ साल।
हाँ, तब से
तब से ये सांगीतिक परंपरा और सांगीतिक सह सहवास सफ़र <laughs> ये चल रहा है।
सफ़र जो है।
आपको आ, साजन अंकल गलती होती होगी तो डांट भी पड़ती होगी बड़े भाई से?
नहीं, कभी ऐसा डांटा तो नहीं। और मतलब जो स्वयं सीखना होता है, जब आदमी को समझ आता है कि मेरी ये कोई कमज़ोरी है, कोई गलती है, तो वो स्वयं उसको सुधारता है और वही ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि किसी को बात से नहीं सुधारा जा सकता है, उसको स्वयं की अनुभूति चाहिए। तो वो स्वयं की अनुभूति इनको होती रही और चलता रहा, हमें भी होती रही।
आप दोनों से जब मिलो तो ऐसा प्रतीत होता है शायद साजन अंकल ज़्यादा चंचल होंगे, ऐसा है क्या?
चंचल ये भी थे, हम भी थे, सभी चंचल थे। <laughs> बहुत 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 हम लोगों ने खेल, क्रिकेट से लेके गुल्ली डंडा से लेके पिट्ठू से लेके सब कुछ खेला है।
क्या कभी मन में ऐसा आता था कि रियाज छोड़कर, संगीत को छोड़कर चलो अब खेल लिया जाए?
बिल्कुल, मन बहुत करता था और पहले गेम में ही हम लोग रहते थे ज़्यादा। लेकिन हमारे पिताजी गुरुजी वो बोलते थे कि सब कुछ करो लेकिन दो घंटे शाम को, दो घंटे सुबह गाना गा लो, उसके बाद जो करना वो करो।
चूँकि आप दोनों भाइयों ने अपना संपूर्ण संगीत को दिया है, जीवन न्यौछावर किया है, एक साधना की है आप दोनों ने, तो संगीत के जो अभी आप बदलते स्वरूप को देखते हैं, क्या कभी तकलीफ होती होगी आपको? आप इसे किस दृष्टिकोण से देखते हैं?
बदलाव देखिए, परिवर्तन ही सार्वभौमिक सत्य है। हमेशा परिवर्तन होता रहा है और परिवर्तन होता रहेगा। परिवर्तन ही एक सार्वभौमिक सत्य है। तो उस सत्य को <clears throat> एक्सेप्ट करना और उस सत्य के हिसाब से अपने आप को ढालना, यही ज़िंदगी का, अच्छे ज़िंदगी का काम है। बदलाव तो बहुत सारा आ गया है हम लोगों के बचपन से लेके अभी तक संगीत जगत में, लेकिन हम लोग बहुत रिजिड नहीं हैं, हम बदलाव के साथ भी चलने का कोशिश करते हैं।
क्या ये ईश्वर से कनेक्ट करने का भी एक माध्यम है?
ईश्वर से ही कनेक्ट करने का माध्यम है। देखिए, <clears throat> ओशो का एक वचन है कि संगीत आया कैसे? जब ऋषि मुनियों ने ध्यान लगाया होगा और जब अनहद नाद की आवाज़ को, साइलेंस को सुना होगा, तो उसको शेयर करने के लिए संगीत का जन्म हुआ। संगीत और मौन, ये दो चीज़ जो है, जैसे रात और दिन है, शाम रात मतलब सुख और दुख है, वैसे ही संगीत और मौन, ये दो पहलू है। तो जब मौन को आदमी बहुत डीप तरीके से अनुभव किया होगा, किसी ऋषि ने किया होगा, किसी मुनि ने किया होगा, तब वो संगीत के माध्यम से उसको एक्सप्रेस किए, ऐसा ओशो का कहना है।
हम्म। लगता है शायद इसी सोच से ब्रह्मनाद की उत्पत्ति हुई होगी।
वो तो साजन जी बताएंगे।
नहीं, वो ये बताएं हम बताएं, जो अपनी फीलिंग्स होती हैं। जैसा कि ये आ, कहा गया है कि ऊपर से जब एक विस्फोट हुआ था, नाद की उत्पत्ति हुई थी, तो वो इतना विस्फोटक था कि अगर वो साउंड अगर ज़मीन पे गिर जाता तो एक घास का तिनका भी नहीं जीवित रहता, कोई जीव जंतु, कोई भी परिंदे भी जिंदा नहीं रहते। तो हमारे वेदों में ऐसा कहा गया है कि उस साउंड को प्रिजर्व करने के लिए हमारे जितने भी देवी देवताएं हैं, आप देखिएगा कि गणेश के हाथ में पखावज है, माँ सरस्वती के हाथ में वीणा है, अपने शंकर भगवान के हाथ में तंबूरई है। तो इन साजों में उस साउंड को प्रिजर्व किया और ये वेदों में, पुराणों में इसका बा-, बाकायदे व्याख्यान है। तो वो साउंड को जब ऋषि मुनि जो तपस्या करते हैं, जिसको अनहद नाद बोलते हैं, उस ध्वनि को वो कुछ लोगों ने अपने शेयर किए हैं कि वो बड़ा अजीब सा बीन जैसा ध्वनि होता है और अजीब वो गरीब साउंड होता है। जो संत लोग हुए हैं उस युग के और आज के भी युग के जो साधक हैं उनको वो ध्वनि सुनाई देती है। तो वो ही जो पंडित जी ने अभी बताया कि वो ध्वनि जो है उसको एक्सप्रेस करने के लिए उन्होंने ये स्वरों की रचना की और ये प्रकृति से लिया हुआ स्वर है। ये जितने भी स्वर हैं सारे गम पध निसा, ये प्रकृति से हैं और उन स्वरों के ऊपर उनका कान और दिमाग, दिल ये रिसर्च करके ये सात स्वर जो हैं आए और उससे आगे संगीत बढ़ा और उसमें फिर काव्य आया, जिससे कविताएं बनी। जो सांगीतिक कविताएं हैं वो और कविताओं से थोड़ी हट के होती हैं और ख़ास करके उसमें भगवान कृष्ण, भगवान राम, ये भगवान से रिलेटेड ज़्यादा कविताएं होती हैं और ब्रज और अवधि का ज़्यादा प्रयोग होता है। तो वो धीरे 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 पहले ध्रुपद में, उसके पहले छंद प्रबंध में वो गायन होता था, फिर उसके बाद में ये ध्रुपद धमार में आया और फिर ध्रुपद धमार से ख्याल में आया, ख्याल के बाद ठुमरी में आया, उसका लालित्य ठुमरी में बढ़ा और कजरी, चैती जो फोक म्यूज़िक है वो सब एक तरह से एक तरह से समाहित होते चले गए। तो एक जो बगीचा आप कहें कि इसको पूरा गार्डन ऑफ फ्लावर वो तैयार हुआ और आज उसी को लेके हम लोग या और भी जो शास्त्रीय संगीत के कलाकार हैं उसको जाते हैं, लोगों के सामने प्रदर्शित करते हैं, अपनी आराधना प्रस्तुत करते हैं और लोग उस बगीचे का आनंद लेते हैं।
जाते जाते मैं चाहूँगी कि दर्शकों के लिए आप छोटी सी कुछ बंदिश पेश करें।
श्रोताओं को तो मैं एक और संदेश देना चाहता हूँ कि शास्त्रीय संगीत एक ऐसी धारणा है कि हमें समझ नहीं आएगा।
जी। जी।
आम तौर पे लोगों को ऐसी सोच है, लेकिन शास्त्रीय संगीत को समझे बिना सीखे ज़्यादा समझा जा सकता है, बशर्ते आप अपने आँख को बंद कर लें, हृदय को खोल दें तो सारे संगीत समझ में आने लगते हैं।
एक सोच है,
जिन लोग जिन लोगों का ये वक्तव्य है कि हमें शास्त्रीय संगीत नहीं समझ आता है, उनसे आप ये ज़रूर पूछिए कि जो पॉप, रॉक ये सब म्यूज़िक जो है ये आपको कितना समझ आता है।
जी सही कह रहे हैं आप।
तो संगीत समझने के लिए हृदय चाहिए और हृदय का दरवाज़ा खोलिए और आंख बंद करिए, कान पे कंसंट्रेशन करिए, सब संगीत समझ में आने लगता है। हम लोग भी वेस्टर्न क्लासिकल म्यूज़िक बहुत सुनते हैं और कहीं का भी संगीत हो तो बहुत इंजॉय करते हैं। फिल्मी म्यूज़िक बहुत इंजॉय करते हैं,
चाहे वो किसी भाषा की हो,
हाँ, किसी भाषा की
किसी भी भाषा की हो,
समझ में ना आए लेकिन एंजॉय तो करते हैं।
एंजॉय करते
स्वर जो है, मेलोडी जो है, उसको तो सभी एंजॉय करते हैं।
तो जाते जाते क्यों ना एक प्रस्तुति हो जाए।
धन्य भाग सेवा का अवसर पाया पाया, धन्य भाग सेवा का अवसर पाया, चरण कमल की धूल बना मैं, चरण कमल की धूल बना मैं, मोक्ष द्वार तक आया, धन्य भाग सेवा का अवसर पाया पाया।
बहुत ही सुंदर, बहुत ही बढ़िया। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों भाइयों का कि आपने वक्त निकाला, इस कार्यक्रम में आप शामिल हुए।
थैंक यू. आपके श्रोताओं के लिए भी बड़ी शुभकामना है, आपको भी बहुत शुभकामना है और आपके चैनल के लिए बहुत शुभकामना है।
Thank you so much. Thank you. तो आज के लिए बस इतना ही। अगली बार हम फिर मिलेंगे आपसे एक नई हस्ती के साथ, नई शख्सियत के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।